बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अब तक तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अब तक तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अनुसंधान के तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अनुसंधान के तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अब तक प्राथमिक तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अब तक प्राथमिक तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।
बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का मामला, महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया। परिवार ने रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी बिल्डिंग के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर का शव संदिग्ध हालत में मिला था। शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। ये आपको बता दें, Kolkata अस्पताल में डॉक्टर का शव मिलने का पूरा मामला है। महिला डॉक्टर के पिता ने आरोप लगाया है कि परिवार ने कहना है कि रेप के बाद हत्या की गई है। पहले महिला डॉक्टर का रेप किया जाता है और फिर उसकी दर्दनाक हत्या कर दी जाती है। सच्चाई छिपाने की कोशिश की जा रही है।
तो एक तरफ परिजन आरोप लगा रहे हैं, वहीं Kolkata मामले पर एक शख्स हिरासत में ले लिया गया है। इस शख्स को हिरासत में लिया गया, पूछताछ हो रही है। Kolkata पुलिस थाने में पूछताछ में जुटी हुई है और पूछा जा रहा है जब टीम गठित हुई थी फिर आगे क्या कुछ कदम उठाए गए थे। अब तक प्राथमिक तौर पर जो भी इंफॉर्मेशन सामने आई है उसको लेकर जांच की जा रही है। संदिग्ध हालत में शव मिला था, परिवार को रेप के बाद हत्या का शक है। वहीं इस पूरे मामले में एक शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। हंगामे की तस्वीर भी सामने आई थी। ये वही शख्स तस्वीरों में आप देख रहे हैं जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू से, हर एंगल से पूछताछ में टीम जुटी हुई है। अमित मालवीय ने भी इस पूरे मामले में अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इंटर्न की आखिर जरूरत थी क्या।